हमीरपुर पुलिस ने लाखों की किम्मत के मुवाइल चोरी फोन करने के आरोपी को पकड़ा है पुलिस ने चोर से मुवाइल फोन भी बरामत कर लिये हैं रहा था वह करीब 12 बजकर 15 मिनट पर हमीरपूर बस्टेंड के नजदीक एक होटल में रुका और कार को होटल के बाहर सड़क के किनारे पार्क कर दिया वहीं सुभा करीब 6-7 वजे राजकुमार ने कमरे से उठकर बाहर कार की तरफ देखा तो कार की पिछले सील पर रखी मुबाईल फोन की 34 पेटियों में से दो कम पाई गई इन दोनों पेटियों में 19 मुबाईल फोन थे जिनकी कुल कीमत 4,10,000 रुपे थी पुलिस ने कारवाई करते हुए आरोपी प्रदीप सिंसे फोन ब्रामत कर लिए और साथ ही उससे अन्या चोरियों के बारे में पूच दास की जारी है पुलिस ने आरोपी के पास से विभीन प्रकार के कपड़े भी ब्रामत किये है वही राद के समय पहने कपड़ों को उतारकर आरोपी दूसरे कपड़ों में बाजार में मुबाइल फोन बेचने की फिराक में भी घूम रहा था वही हमीरपूर पुलिस अधिक्षक रमन कुमार मिरा ने बताया पुलिस अधिक्षक ने कहा कि पुलिस को जिला की कई स्थानों में हुई चोरियों के बारे में भी बड़ा सुराग हाथ लगनी की उमीद है उन्होंने कहा कि मुबाइल फोन चोर को दोजने में सदर पुलिस टीम और विजलेंज के नरेश कुमार की ततपरता काम आई है करमा कल रातका है जो कि आज सुबह रिपोर्ट हुआ है गटना रात की एकलों की जिसमें एक गाड़ी का शिशा तोड़कर उससे कुछ मुबाइल निकाल ले गए थे कुल 19 मुबाइल थे जिनकी किमत 4,10,000 पे थी सुबह जैसे ये रिपोर्ट थाने में पहुचिया उसके बाद में हमारे सदर टीम ने और SIU ने मिलकर एक जॉइंट आपलेशन में इस चौर को पकड़ा है और सारे मुबाइल थे हमने रिकावर कर लिये है 386 IPC के तहट केश दर्ज किया गया और इसमें पूरी रिकावरी भी की गई और बाकी जो सम्मनित वुकत में हमें भी जाजपड़ताल इससे कर रहे है और ऐसी उमीद है कि कुछ और मामले इसमें खुड़ पाएंगे खासकर जो भी पिछले दिनों जो DC आफिस की पार्किंग से कार चोरी हुई थी